इंटर आर्ट्स का डिजल्ट आ गया और ऐसे में पूरियां बाइसी के लड़की टॉप कर गई यही स्कूल है जहां से वह पढ़ाई करती थी और दोपहर का वक्त है और यहां पर देखिए सर भी है मुदेशिर भी है उनके पापा भी है और एक सिक्षक भी है बातचीत की स्कूल के साथ हमलों की लड़की भी है वो क्योंकि हमारे सिक्षक है उनकी बच्ची है और यहीं पास में हमारे सिक्षक रहते हैं फैमली लेके हम लोग आना जाना है अपनी बच्ची के तरह सब दिन इन लोग इसको हम लोग ने गाइट किया और जो ही रेजल्ट हुआ तो पोड़ा है स्कूल हमरा जूम उठा फुले नहीं शमा रहे थे पढ़ने लिखने में कैसी थी ब हाला कि मैट्रिक भी वो की है यह बगल ही में बैसी में प्रोजेक्ट सी की है वहां भी बहुत अच्छा नंबर से पास की है यह जब यह अपलाई की थी इंटरम एडमिशन के लिए हम लोग का यह खुसकिसमत थे कि इसका लामानकन के लिए हमारे स्कूल में सेलेक्ट हो गय उसी दीन से हम लोग चाह रहे थे कि यह बच्ची हम लोगों का नाम रोशन कड़ेगी स्कूल में नाम लिखाया थी कुछ नटखट कुछ बदमासी इस तरह करें कुछ नहीं टैमली आना अपना पढ़ाई के पड़ती पूरा समर्पित रहती थी पूरा पढ़ाई पर ध्य यह बच्छ कर देएक हैं लाव्रियों को किताबों की मतलार कर दिया करती थी यह सारी खुबी इन सुट में कलने कार्श कम में लेकर होता तो सम्समें बह akl dauert कि क्या इसका स्थान बहुत अच्छा आश्छारा अस्तां आं पापा भी बगल में खारे हैं क्या नाम हो अच्छा आपका माम जुनेद आलम जुनेद जी बेटी टॉप कर गई जी इतना खुश है बहुत खुश है एक पिता के नाते भी और सिक्षक के नाते भी डवल खुशी है कि मुबारक बाद देर हैं मुबारक बाद है दिल से मुबारक बाद है क्या उमीद है बेटी से बेटी से इसलिए कि हम पिता हैं इनकी बच्पन से जानना है कि इनकी जो इक्षाएं हैं हम अब तक पूरी करते आया हैं और ये जिस बात का प्रन लेती है उसको पूरा करती है जैसे प्राण मैट्रिक मैं इनको यह करना चाहती थी टॉप लेकिन इसी एपिडिमिक डिजीज के करण तैयारी नहीं हो पाई जिसको वैसे इसको कम मार्स आ गिया इफरस्टेट थी 445 मार्स है मैट्रिक में तो मैं इनको समझा है के बेटी देखो मैट्रिक ही सब कुछ नहीं एक तो यह बेस है अगर तुमारे अंदर एविलीटी है तो तुम इसका रिजल्ट इंटर में देखा दोगी और इनका जल्बा बहुत अच्छा रहा है और वो अब सब के सामने हैं और इनकी तैयारी जैसी चल लही थी और तो मैं आजी ए फादर फिर एजी सिख शक जब एक्जाम के बाद आती थी तो रात में कुछन क्विरीक इन से भूता था तो बहुत मैं सटिस्फाइट थी कि बहुत थी अच्छा एक्जाम गिया है इनका रेंक आज आना ही आना है उसके बाद फिर यहां से कोपी मंगा गिया कोपी भेजे हम लोग बोर्ड पंदरह को और सोले को महां से फोन आया कि अठारह को आपको दस भई यहां रिपोर्टिंग करना है बच्ची को लेकर हम लोग जो था सुटूल के हिसाब से पहुचे उसके बाद इनसे मनें जवर्दस जैसे बीपेसी यूपेसी का इंटेवी होता है जस्त उसी तरह से उस्ताश किया गया उसके बाद फिर बच्ची बाहर नेकली बरी खुस थी कि पापा हम तो फस्त में घबडाय हुए थे लेकिन बहुत अच्छा गिया मेरा ही और रेंक आना ही आना है पहले से सटिसफाइड थी कि हम बहतर पहले से एक बात और जानना चाह रहे हैं पढ़ने लिखने बच्पन से ही पढ़ने में बहुत रूची रही है जिसके वज़े से मेरा घर यहां से लगवाग 35 कुल मीटर इंटेरियर में है तो इन लों की जैसे बच्पन में तो मैं ख यह एक से छोटी है और एक बैटा है तो राइटिंग तो मेरी भी अच्छी है लेकिन इन लों के सामने अब मेरी राइटिंग फिकी है बैटा सेवंत मैं आप उसकी भी राइटिंग देखेंगे तो आप कहेंगे कि इसकी राइटिंग नहीं आप सिक-छक हैं लेकिन माने पिछरे चेतर से आते हैं और आप अगर बच्चे को किसी के हवाले करते हैं तो आज मोटी रखम चाहिए इसी विसे इन सब हालात को देखते हुए मैंने अपना घरबार छोड़ा कि जब हमको डेली स्कूल आना ही है तो क्योंने पड़िवार को ही साथ रखा जाए इससे अपना रास्मेंट भी कम होगा और वो टाइम हम बच्चों में देंगे इसी स्कूल में है सरा इसी स्कूल में आप पढ़ाते हैं और इसी स्कूल से आपकी बेटी टॉप करेंगे जी जी आज के दिन में सर क्या कहेंगे मैं तो बेटी से यह कहूँगी कि तुम्हारी जो इक्षा है, हर वेक्ती की एक इक्षा होती है तो मैं हर मुम्किन इनकी इक्षा को पूर्त करने का परियत करूँगा और तन मन धन से मैं इनके साथ हूँ तन, मन, धन से पापा आपके साथ है बेटी किस तरीके से आगे बढ़ेगे जी, मैं भी मैं अपना पुरा मला के पुरा ज़जबे से और महने से आगे बढ़ूँगे इस वक्त स्कूल में हैं हम लोग बाचीत आपसे कर रहे हैं सिक्षक भी मुबारक बात दे रहे हैं एक तरह पापा भी मुबारक बात दे रहे हैं काफी खुश हैं शारे लोग जी है क्या मतलब इस खुशी का जो बड़ा शिरे किसको देते हैं अपने पेरेंट्स, सभी टीचर्स को देना चाहूंगे करने इडिल क्यों को अफिंड है मेरी आइडिल तो मेरी अम्य थया है मतमत्ब क्या क्या थाkehr मेरी एम्ही क्यों मुझे मुचें मॉझे मॉडरार सपर्ट करती है तो मलत प्रद्सर को रखता है अर्मेरे अपनलैocide को अपसुश का कए ना तो जो खास बात होती है मैं उनको एड़ोट करती हूं लेती हूं उससे मुहबब घर में सबसे ज़्यादा कौन आपसे करता है सर ये तुब एक है मम्मी पापा और दो नो बड़ा बड़ी कौल इस वोटा भाई तो मिठाय मांग रहा होगा मिठाय खिलाओ तुम टॉप क साइंस आर्ट्स कॉमर्स में बेटी जबरदस्त परदशन की और पूरे बिहार में उनका नाम रोशन हो गया बिहार के पूर्णिया में है और ये बैसी है इसी स्कूल से मुदश्यर पढ़ाई करती थी और इंटर आर्ट्स में वो टॉप कर गई उनके सिछक भी हैं उनके पिता भी हैं और यहां पे मुदश्यर भी खरी हैं बातचीत के दरान कहती है कि हम सब को समान सब का इज़त करते हैं और इस मामले में मेरी मा बहुत ही ज़्यादा हमको सपोर्ट करती थी और बहुत ही ज़्यादा हमको प्यार महबबत भी करती थी हम सब का समान करते हैं और हैं और मिर्व को अधितमेदारे को हम पुरा करेंगे और इंके पीटा का कहिना है किवह बत लिए शुक्रिया ज़नेवान शुक्रिया धन्यवाद